मुश्यार दोस्तों आप सभी के और नीए वीडियो में स्वागत है तो आज की वीडियो में यहाँ पर मैं बात करने वाला हूँ नई लेटिस बीओ आई टैन की बीटा अपडेट के बारे में जो की है नौ आठ नौ चे की तो इससे पहले मैंने वीडियो बनाई थी आठ नौ चार की तो उसमें आपने देखा होगा मैंने आपको बताया था एक दोनाए फीचर के बारे में अगर आपने नहीं देखी है तो आप वाली देख सकते हो यहाँ मैंने भी इसको इसली अपडेट कर दिया है मेरे में OTA अपडेट आगया था अगर आपके में नहीं आया है तो लिंक में आपको डिस्क्रिप्शन में दे दूँगा आप चाहें तो फुल रोम या OTA अपडेट की रोम से डाउनलूट करके उसको अपडेट कर सकते हैं बहुत ही इसली अपडेट हो जाएगी इसमें आपको कोई भी प्रॉब्लम नहीं आएगी तो यहां पर चेंज लॉक की बात करें तो आपको देखाई दे जाता है इंप्रूब सिस्टम स्टेबिलिटी और दूसरा है आप्टिमाइज सिस्टम प्रफॉर्मेंस तो एज विजवल हमको यह दोनों चीज देखने को मिलती है और कुछ खास यहां पर चेंज लॉक में आपको देखने को नहीं मिलेगा तो यहां पर मैं सैटिंग में चल के देखता हूँ कि और कुछ आगर आपको देखने को मिला है नहीं तो अभी OTA update आप देख सकते हैं Security patch Android का वो अभी अगस्त का ही है उसमें आपको कुछ नया देखने को नहीं मिलता है तो यहां पर यह MIUI 10 की देख सकते हैं latest update यहां पर मेरा phone up to date हो गया है होती ही रहती है उसमें कोई नहीं बात नहीं है तो यहां पर मैंने आपको बताया था पिजली वीडियो में जो की close beta वाली थी तो इसमें आपको यहां पर दिखा नहीं था मैंने security app में कि आपको कुछ नए आपको शिक्रिट Elliott आपको यहाँ पर बैटरी में मिलता है तो बैटरी यूजज वाला यहाँ पर सिस्टम थोड़ा आपको चेंज होता हुआ दिखाई देगा यहाँ पर आपको पूरी तरीके से चार्ट देखने को नहीं मिलेगा उसके लिए आपको इधर सबको अंटिक करना होगा उसके बाद Optimize Manually में जाना होगा Optimize Manually में जाएंगे तब आपको यहाँ पर Advanced Settings यहाँ पर ओपन होगी और यहाँ पर आपको पूरा चीज बताएगा तो यहाँ पर आप उपर देख सकते हैं कि users time temperature और battery capacity भी यहाँ पर दिखाने लगेगा तो यह चीज यहाँ पर आपको नई देखने को मिल जाएगी तो इस तरीके से नया यहाँ पर यहाँ पर आ गया है उसके बाद यहाँ एडवांस चैटिंग में आपको दिखाएगा शेडूल पावर आफ उसके बाद बैटली सेवर का और नीचे आपको फाइनली य आपको यहाँ पर यह यूजज टाइम है यह दिखाता है साथी साथ बैटली का टेंपरेचर भी आपको बता देगा तो इस ताइम 41 डिगरी टेंपरेचर है काफी ज़्यादा गरम हो रही है और क्योंकि अभी मेरी बैटली चार्ज नहीं है और मैं फास चार्जर से भी चा करना पड़ेगा आप ही के लिए तो कुछ दिन और यूजज कर लिया है तो देखते हैं उसके लावर नीचे आपको एक और चीज नहीं है देखने को मिल जाएगा हार्डवेर टेस्ट तो सिकरेटी आप में आपको यह एक और नहीं है देखने को मिल जाएगी कि अगर आप आपको फोन सेल करना है कैश रिकाइकल और एक्षेंज करना है उसके बाद वन एसिस्टेंट का न्यू डिवाइस का सब चीज आपको यहाँ पर देखने को मिल जाएगा तो यहाँ पर यह पूरा टेस्ट कर रहा है आपकी मी रिसाइकल का कि किते में आपका फोन यहाँ पर यहाँ पर मेरा रेड्मी नोट फाइप प्रो नया नया से बहतर सो में बिकेगा ओसम यू डिवाइस विल इस स्टिल गूट कंडिशन वैल्यू अलॉट गैट अप्टू सेवेंटी टू हंड़ड बो मतलब बहतर सो तक ही मिलेगा मेरा पंद्रह हिजार का फोट बहतर सो मे बिकेगा हाफ प्राइज में तो यहाँ पर आपको पूरा टेस्ट यहाँ पर मीरी सैकल का दिखाई देगा तो इस तरीके से आप इसको चाहें तो यहाँ पर यूज कर सकते हैं अगर आपके फोन सेल करना है आपको तो तो काफी अची चीज यहाँ पर आपको इसको देखन नहीं कर रहा है पता नहीं क्यों दे रखा है लेकिन दे दिया है तो चलिए देखते हैं कि कब तक यहां पर यह वर्क करेगा उसके अलावा फ़र्स टेट आपने देखा होगा आपके फोन को यहां पर पूरा पर्फॉर्मेंट्स सैटिंग और अधार इशू के यहां पर पू कम लग रही है यानि डिक्रीस थोड़ी बहुत हो गई है वीडियो में भी यहां पर आपको दे देगा जल्दी वही है फुल एजडी तो वह भी आपको नहीं मिला है उसके लगा और चीज में यूज करके आपको बताऊंगा कि किस तरीके से वर्क कर रहा है और किस तरीके से यहां पर पोको लाँचर यूज कर रहा हूं तो अगर आपको कुछ कुछ कंफूशन हो प्लीज कंफूज मत होईगा कि मेरा अलग है मेरा अलग कैसे नहीं है तो इस तरीके से आपको मैं सिस्टम में अभी करके दिखा देता हूं पोको लाँचर अभी डिफॉल्ट सिस्टम देख सकते हैं इस तरीके से यहाँ पर ओपन हो जाता है सैटिंग में जाके अगर आपको नहीं पता तो आप देख सकते हो लाइक कर देना शेयर कर देना सब्सक्राइब कर लिना उसके लाँव आप देख सकते हैं यहाँ पे एब वाल्ट आ गया है और आपको 20 मू बाब बाइ